हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग फिट एंड फाइन एकदम बढ़िया हो। दोस्तों एक हफ्ते हो गए इंडिया ने वर्ल्ड कप जीते, the pride sons of India, हम लोगों ने वर्ल्ड कप जीता। ऑनलाइन ट्रोलिंग हो रही है दूसरे टीम्स की, स्पेशली किस टीम की आपको पता ही है, लेकिन हम लोगों ने जीता, यही हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है। दोस्तों मैं vijay thapa बैंगलोर से और ये रहा मेरा थापा सलाम। उम्मीद करता हूं कि अगेन फिट एंड फाइन हो। दोस्तों दूसरी जगह पता नहीं, बैंगलोर में तो बारिश ही बारिश हो रही है, पता नहीं अब पूरे इंडिया में क्या सीन है, लेकिन यहाँ पे बारिश हो रही है, राइट। दोस्तों अगर आप एक हम्बल बिगिनिंग्स में बिलीव करते हो, जैसे मेरे जैसे आप और हम you know जो मिडिल क्लास है, अगर एक हम्बल बिगिनिंग्स में बिलीव करते हो तो ये वीडियो आपको आपके लिए होने वाला है। क्यों दोस्तों, अगर आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा, एक crownston बॉल को दिखाया गया था, मैंने तीन चार महीने पहले उनका एक वीडियो बनाया था, you know कैसे उनका बॉल है, you know how it is, एक इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाया था। दोस्तों बिलाल, ये नाम याद रखिए, बिलाल जो एक यंगस्टर है आपके और मेरी तरह, these youngster absolutely have been playing cricket, वो खुद एक खिलाड़ी है, रोज़ खेलते हैं, तो उनको पता है कि आप और मेरे जैसे जो मिडिल क्लास है, बहुत ही मार्केट में नामी ब्रांड्स हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा, उनके बॉल बहुत ही कॉस्टली होते हैं। उस वजह से उन्होंने क्या किया, you know एक बॉल लॉन्च किया crownston, जो क्वालिटी और में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, लेकिन प्राइस उससे भी सस्ता, क्योंकि ये बिलीव करते हैं manufacturer to direct end customer वाले कॉन्सेप्ट में, तो बहुत ही कम दाम में बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का बॉल ये आपके लिए लाए थे। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा, उस वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाइए देखिए और आपको खुद पता चलेगा कि कितना बेहतरीन से बेहतरीन बॉल बनाते हैं, राइट। अभी आते हैं हम्बल बिगिनिंग्स की, जैसे मैंने बताया बिलाल भाई ने अपने जीवन में एक अगला स्टेप ले लिया है। अगला स्टेप इसलिए क्योंकि आज तक उन्होंने सिर्फ बॉल के बारे में कॉन्सेप्ट किया, बॉल को मैन्युफैक्चर किया और बॉल को सील किया। अभी you know जो भी you know एक कॉर्पोरेट गेम खेलना चाहते हैं, कॉर्पोरेट प्लेयर्स है या फिर एंट्री लेवल प्लेयर्स है, उनके लिए एक सस्ता टिकाऊ लेकिन प्रीमियम वाला बैट आपके सामने पेशकश किया है, राइट। उनका एक नया बैट लॉन्च हुआ है, I am so very glad exclusively मेरे चैनल पे इसका रिव्यू कर रहा है। वो बैट मेरे पास आया है and I want to and show it to the world at large. आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि ये इनका बैट कैसा है, राइट। देर नहीं करते दोस्तों, इनका बैट खोलते हैं और दिखाते हैं लोगों को कि ये कैसा है। वाह दोस्तों, जिस प्राइस रेंज में ये दे रहे हैं उस प्राइस रेंज में जो उन्होंने कवर भेजा है ठीक ठाक है and it's good, I wouldn't say. ये देखिए दोस्तों, crownston का मेरे हाथ में इनका बैट आ गया है। एक बार आप इसका शेप देख लीजिए दोस्तों, डक बिल प्रोफाइल का शेप है, you know बहुत ही शानदार सा, and you have the power hitting area from here till here. ये देखिए दोस्तों, जनरली you know ये you know English willow में वी के प्रोफाइल से मैच होता है। अगर आप देख रहे हो तो ये वी के प्रोफाइल का मैच हो रहा है। And by the looks of it देखिए दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का इनका स्टिकर है, थ्री डी एम्बोसिंग किया गया है। I love the graphics and I love the way that they have given the sticker. And अगर कैमरा सामने लाएंगे, हम अपने दर्शकों को एक झलक इस बैट के बारे में दिखा दें। आराम से देखिए दोस्तों, ये है kashmir willow का प्रीमियम ग्रेड का ए वन विलो बैट जो डुअल टोन में आ रहा है आपके लिए। अगर आप मेरे जैसे कॉर्पोरेट प्लेयर हो या फिर वीकेंड प्लेयर हो, आपके लिए ये बैट बढ़िया होने वाला है। देखिए दोस्तों, ये इसका बैक प्रोफाइल देख लीजिए, पूरा भरा हुआ प्रोफाइल है। कहीं पे भी वेट कम करने के चक्कर में इन्होंने कॉन्केविंग या रांदा मार के इसका खड्डा नहीं बनाया है। यहाँ पे देखिए बहुत ही भरा हुआ है, there is no concaving whatsoever. अगर फिर से कैमरा सामने लाएंगे, उनके सामने ग्रेन्स गिना दें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, मतलब दस से बारह ग्रेन्स तो है ही इस you know bat में, जो एक खुद में एक निशानी है जो आपको बताते हैं कि how good it is. और दोस्तों ये हार्ड प्रेस बैट है, मतलब you know वहाँ जब आएंगे आपके पास you know बहुत ही प्रेस होके आया है, इसलिए इन्होंने you know already when they send to you एक पन्नी लगा के ही भेजा है और इस साइड और इसके ऊपर पन्नी बना के ही भेजा है। And this is you know absolutely somewhat a premium feel like. ये देखिए दोस्तों, इसको निकालते हैं आपके लिए। और इसकी अच्छी बात यह है दोस्तों, मेरे हाथ में आते हैं, आपको पता है कि मैं तेरह सौ, तेरह सौ पचास ग्राम के बैट तक से खेला हूँ, लेकिन ये जो है बैट you know बहुत ही you know बढ़िया बैट लग रहा है मेरे को, क्योंकि उतना वेट नहीं लग रहा मेरे को। नॉर्मली क्या होता है, अगर आप, आपका बैट ज़्यादा वेट भी हो, अगर वो बैलेंस्ड बैट हो ना, तो आपको वेट नहीं लगता। सो मेरे हाथ में ये जो बैट है, मुझे तो वेट लग ही नहीं रहा, तो बहुत ही शानदार है। और इस बैट का एक खासियत है, इनका जो हैंडल है ये है काउंटर टॉप हैंडल, जो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे बहुत ही मोटा दिख रहा है, यहाँ से पतला दिख रहा है, मतलब ये इनका काउंटर टॉप हैंडल है। आपको दिखा दे एक मिनट, अगर कैमरा सामने लाएंगे, ये देखिए ये थ्री पीस सिंगापुरी केन हैंडल है, लेकिन ये काउंटर टॉप हैंडल है, मतलब यहाँ पे बैट का बैलेंस करने के लिए ये टॉप जैसा बनाते हैं ऐसा। तो आपको इससे क्या होता है, ये जो इसका पेंडुलम इफेक्ट होता है, पेंडुलम इफेक्ट बहुत ही बढ़िया सा बढ़िया पेंडुलम इफेक्ट आ जाता है। और दोस्तों ये देखिए इसका डिज़ाइन, एक बार इसका जो कर्व होना चाहिए जितना होना चाहिए उतना ही बढ़िया है। और इसका जो बैट का वेट कंसंट्रेशन है, जो इस जगह पे वेट कंसंट्रेशन है, मतलब इसीलिए बोला आप जब भी खेलोगे आपको ये वेट कंसंट्रेशन के हिसाब से बैलेंस्ड बैट ही लगेगा और बहुत ही फ्लॉलेस है। I love every inch of this bat. लेकिन एक चीज़ ज़रूर crownston को बताना चाहूँगा, तो अगर वो एक प्रीमियम वाला ग्रिप दिला देते तो बहुत ही बेहतरीन होता, इससे भी अच्छा। But it doesn't affect your play, because हमेशा खिलाड़ी होने के नाते मैं खुद क्या करता हूँ, मैं तो खुद अपना you know grip change करता हूँ या फिर इस पर डबल ग्रिप ऐसा कुछ लगा लेता हूँ। But <clears throat> just letting know that ये एक फीडबैक रहे उनका। इतना तो बात कर लिया, लेकिन इस बैट का एक्चुअल वेट्स और मैं, मैं स्पेसिफिक मेजरमेंट्स देखते हैं। आइए दोस्तों, देर नहीं करते।
ये देखिए दोस्तों, राइट, ये देखिए बैट का वेट है 1176। मान के चलिए दोस्तों ये प्रीमियम का ग्रिप है जो इन्होंने दिया है, वो प्रीमियम ग्रिप यू नो 30 से 40 ग्राम तो प्रीमियम ग्रिप का ही होता है, या फिर 50 ग्राम तक, बाकी का जो है यू नो बैट का वेट है। अगर आप लेदर बॉल खेलते हो जो 150 से 160 ग्राम होता है, वो इतना वेट तो होना ही है, उतना ज़रूरी है ही to play a beautiful knock, right. तो मैंने 1300 1350 ग्राम तक के बॉल से खेले हैं, which means that you know this is you know very very like a piece of cake for me in the hand. और दोस्तों मेजरमेंट्स दिखा देते हैं ताकि आपको पता चले, ऐसा कुछ नहीं नया नहीं बताऊंगा, वही है मेजरमेंट जो आईसीसी स्टैंडर्ड के हिसाब से दिखाएंगे। जो ये देखिए, अगर ये बैट आप देखोगे, दिस इज 33.5 इंचेस का बैट है जो आईसीसी की स्टैंडर्ड के हिसाब से, जिसमें इनको आता है 22.5 का ब्लेड और बाकी का इनका हैंडल। थिकनेस भी देखिए दोस्तों, आजकल ICC allows you to have up to 4.3 to 4.5 inches, ये 4.4 इंचेस का इसका यू नो ब्लेड है। ये फ्लैट ब्लेड है, अपर ब्लेड नहीं है, फ्लैट ब्लेड है, लेकिन kashmir willow प्रीमियम है। ये देखिए दोस्तों, ये 40 mm का, 42 mm का इसका थिकनेस है। इसका टो दिखाते हैं, toe somewhere between 28 to 20 30 mm का इसका टो है। This is a good profile bat. जैसे मैंने बताया कि अगर आप और मेरे जैसे कॉर्पोरेट प्लेयर्स है या फिर वीकेंड प्लेयर्स है, उनके लिए ये बैट बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। And and this is a premium one guys, you know लोग ऐसे वाले 10 से 12 वाले kashmir willow के बैट आपको दिखा के, अगर आपको बैट का नॉलेज है मार्केट में तो इंग्लिश विलो बोल के इसको सेल कर देते हैं आपको बहुत ही हेफ्टी 8 से 10 हज़ार रुपये के प्राइस में, लेकिन ये वाला ऐसा नहीं है, it's a good one, right. तो हम लोगों ने बॉल के बारे में बताया। crownston तो एक बहुत ही पॉइनियर है एक लेदर बॉल बनाने में, फोर पीस बॉल बनाने में, red ball, white ball, pink ball, आपको जो भी चाहिए ये बना देंगे, राइट। तो इनका बॉल का वेट एक बार चेक कर लेते हैं, जैसे मैंने बताया था, the ball for it to be ideal weight it should be somewhere between 150 to 160 grams with 85 to 90 stitches on this, right. ये इनकी इन्हीं का बॉल से एक बार हम लोग टैपिंग करके दिखाते हैं कि कैसा है। दोस्तों आराम से बैट पकड़िए, आपको पता चल जाता है। ये देखिए दोस्तों, वो हो, ये देखिए दोस्तों, वाह वाह दोस्तों, बॉल उड़ता ही जा रहा है, उड़ता ही जा रहा है। मतलब मैंने पूरे बैट में हर जगह पे जाके, आपने थोड़ा ऊपर नीचे देखा होगा तो हर जगह, मतलब टॉप हो गया, यहाँ पे शोल्डर पे हो गया, हर जगह मैंने टैपिंग करके देखा, बहुत ही शानदार पिंग है, बहुत ही बढ़िया पिंग है। दोस्तों जैसे मैंने बताया कि ये बहुत ही हार्ड प्रेस बैट है, मतलब you know आपको ये नॉकिंग करनी पड़ेगी, लेकिन उतना नहीं, नॉर्मली हम खे, खेलने वाले नॉकिंग करते ही है, बट ये हार्ड प्रेस्ड है, प्रेस होके आई हुई है, इसीलिए आपको इसका थिकनेस कम लगा, but this is a hard press bat meant for everybody who wants to go and play the game, right. दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन, जैसे मैंने बताया हम्बल बिगिनिंग्स, crownston जो बिलाल जी you know है उन्होंने स्टार्ट किया बॉल मैन्युफैक्चरिंग से, उसके बाद अभी स्टेप अप किया you know ये प्यारा सा बैट बना के, उसके बाद उन्होंने स्टेप अप किया ये प्यारा सा कैप बना के, बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन का कैप है। I am wearing it and so comfortable and so lovely design, I love this, right. Alright दोस्तों, ये एक अच्छा बैट है, मैं ज़रूर इस बैट से खेलूँगा और बताऊँगा कि ये बैट कैसा है, राइट। अगर दोस्तों आपको भी ऑर्डर करना है तो मैं बिलाल जी का या crownston का मैं फ़ोन नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ताकि आप लोग डायरेक्टली उन्हीं से ऑर्डर कर सके, मुझ तक आने की ज़रूरत नहीं है, राइट। तो आप जाइए, देखिए और मुझे बताइए कि आपको ये बैट कैसा लगा। दोस्तों मैं vijay thapa बैंगलोर से, और ये रहा मेरा थापा सलाम।